Imandaari Ka Phal. एक लकड़हारा एक दिन वन में नदी किनारे लकड़ी काट रहा था। अचानक उसकी कुल्हाड़ी नदी में गिर गई। वह वहीं बैठकर रोने लगा। उसी समय एक साधु वहाँ से गुजर रहे थे। उन्होंने लकड़हारे से रोने का कारण पूछा। लकड़हारे ने कहा, मेरी कुल्हाड़ी नदी में गिर गई है। मेरे पास कोई अन्य कुल्हाड़ी भी नहीं है। अब मैं लकड़ी कैसे काटूँगा? लकड़ी न होने पर मेरे घर में खाना नहीं बन पाएगा। साधु को लकड़हारे पर तरस आ गया। उन्होंने नदी में गोता लगाया और एक सोने की कुल्हाड़ी लाकर लकड़हारे को दी। लकड़हारे ने कहा, यह कुल्हाड़ी मेरी नहीं है। साधु ने दोबारा नदी में गोता लगाया और एक चांदी की कुल्हाड़ी लाकर लकड़हारे को दी। लकड़हारे ने चांदी की कुल्हाड़ी भी नहीं ली। उसने कहा, मेरी कुल्हाड़ी लोहे की बनी थी, मुझे केवल वह ही चाहिए। साधु ने फिर नदी में गोता लगाया और लोहे की कुल्हाड़ी लाकर लकड़हारे को दी। लकड़हारे ने उसे देखकर कहा, हाँ, यही मेरी कुल्हाड़ी है। लकड़हारे की ईमानदारी से खुश होकर साधु ने उसे सोने और चांदी की कुल्हाड़ियाँ भी दे दी। शिक्षा, Imandaari Ka Phal मीठा होता है।